साथियों नमस्कार, मैं हूं शैलेंद्र कुमार और यह है सिद्धार्थ क्लासेस। आज के इस महत्वपूर्ण सेशन में आपका पुनः स्वागत है। तो इस सेशन के अंतर्गत हम लोग देखेंगे भारतीय राजव्यवस्था के महत्वपूर्ण तथ्यों के बारे में। इसके कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को दो वीडियो में कवर कर लिया गया है, जिसे Siddharth classes by S Kumar YouTube channel पर आप जाकर के देख सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। और आज का इस सेशन के अंतर्गत हम लोग का महत्वपूर्ण तथ्यों के अंतर्गत राज्य की कार्यपालिका है। तो ये शुरू करते हैं। भारतीय संविधान के भाग छः के अंतर्गत अनुच्छेद एक सौ तिरपन से एक सौ सड़सठ तक राज्य राज्य का कार्यपालिका के बारे में बताया गया है। राज्य कार्यपालिका में राज्यपाल, मुख्यमंत्री, मंत्रिपरिषद, महाअधिवक्ता शामिल होते हैं। इसके बाद राज्यपाल, अनुच्छेद एक सौ तिरपन के अनुसार प्रत्येक राज्य का एक राज्यपाल होता है। किसी एक ही व्यक्ति को दो या दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल भी नियुक्त किया जा सकता है। यह अनुच्छेद एक सौ तिरपन के अंतर्गत वर्णन किया गया है। योग्यताएं, वह भारत का नागरिक हो, पैंतीस वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो। इसके बाद है नियुक्ति एवं पदावधि। राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा सामान्यतः पाँच वर्ष की अवधि के लिए की जाती है। राज्यपाल राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करता है। यह अनुच्छेद एक सौ छप्पन के एक के अंतर्गत वर्णन किया गया है। राज्यपाल की शक्तियाँ अथवा कार्य। कार्यकारी शक्तियाँ, राज्यपाल मुख्यमंत्री और मुख्यमंत्री के परामर्श पर अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करता है। राज्यपाल राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति करता है। राज्यपाल राज्य विश्वविद्यालयों के कुलपतियों की नियुक्ति करता है। राज्यपाल राज्य के उच्च सदन अर्थात विधान परिषद की कुल सदस्य संख्या के एक बटा छः सदस्यों को मनोनीत करता है, जो साहित्य, कला, विज्ञान, समाज सेवा, सहकारिता के क्षेत्र में विशेष ज्ञान एवं अनुभव रखते हैं। विधायी शक्तियाँ, राज्यपाल राज्य विधानमंडल के सत्र को आहूत, संबोधित, विघटित तथा सत्रासन कर सकता है। राज्य विधानमंडल द्वारा पारित विधेयक राज्यपाल के हस्ताक्षर के बाद ही अधिनियमित होता है। यदि किसी विषय पर तत्काल कार्रवाई की आवश्यकता हो परंतु उस समय राज्य विधानमंडल का सत्र न चल रहा हो तो ऐसी स्थिति में अनुच्छेद 213 के अनुसार राज्यपाल अध्यादेश जारी कर सकता है। अनुच्छेद 200 के अंतर्गत राज्यपाल किसी विधेयक पर अनुमति देता है या अनुमति रोक लेता है अथवा राष्ट्रपति के विचार के लिए सुरक्षित रख सकता है। इसके बाद आइए महत्वपूर्ण पद है मुख्यमंत्री। राज्य की मंत्रिपरिषद का प्रधान मुख्यमंत्री होता है। इसकी नियुक्ति राज्यपाल करता है। अनुच्छेद एक सौ चौंसठ दो के अनुसार मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। राज्य विधायिका, राज्य विधायिका के बारे में कुछ दिया गया है जिसे हम लोग देखेंगे। राज्य विधानमंडल का निर्माण राज्यपाल और राज्य विधानमंडल के सदन अर्थात विधानसभा अथवा दो सदनों विधानसभा और विधान परिषद से मिलकर होता है। वर्तमान में छह राज्य इकतीस अक्टूबर 2019 से प्रभावी है। वह कौन कौन सा राज्य है? आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश, कर्नाटक, तेलंगाना, बिहार तथा महाराष्ट्र में विधान परिषदें उपलब्ध है। इसके बाद है विधान परिषद। अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर के अनुसार संसद विधान परिषद का गठन एवं विघटन कर सकती है। यदि संबंधित राज्य की विधानसभा द्वारा इस संबंध में संकल्प को विधानसभा के कुल सदस्य संख्या के बहुमत एवं उपस्थित तथा मत देने वाले सदस्यों के कम से कम दो तिहाई बहुमत से पारित किया जाए। विधान परिषद राज्य विधानमंडल का उच्च सदन होता है। विधान परिषद के कुल सदस्यों की संख्या संबंधित राज्य के विधानसभा सदस्यों की कुल संख्या के अधिकतम एक बटा तीन और चालीस से कम नहीं हो सकती है। विधान परिषद का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु तीस वर्ष है। विधान परिषद एक अस्थायी सदन है, यह कभी भंग नहीं होती है, परंतु इसका उत्सादन या समाप्त किया जा सकता है। विधान परिषद के प्रत्येक सदस्य का कार्यकाल छः वर्ष का होता है, परंतु प्रत्येक दूसरे वर्ष एक तिहाई सदस्य अपना कार्यकाल पूरा करके अवकाश ग्रहण करते हैं और उनके स्थान पर नवीन सद, नवीन सदस्य निर्वाचित होते हैं। विधान परिषद के सदस्यों का निर्वाचन अप्रत्यक्ष रूप से होता है। विधानसभा विधानसभा को निम्न सदन भी कहा जाता है। अनुच्छेद 170 के तहत विधानसभाओं की संरचना का उल्लेख किया गया है। विधानसभा के सदस्यों का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है। वहीं विशेष स्थिति में राज्यपाल विधानसभा को पाँच वर्ष के पूर्व भी भंग कर सकता है। विधानसभा सदस्य निर्वाचित होने के लिए न्यूनतम आयु सीमा पच्चीस वर्ष होती है। विधानसभा सदस्यों का चुनाव वयस्क मताधिकार द्वारा प्रत्यक्ष रूप से किया जाता है। प्रत्येक राज्य विधानसभा में अधिकतम 500 तथा न्यूनतम 60 सदस्य हो सकते हैं। विशेष तथ्य, अपवाद स्वरूप गोवा एवं मिजोरम में 40 तथा सिक्किम में बत्तीस विधानसभा सदस्य निर्धारित हैं। भारत के राष्ट्रीय चिन्ह, राष्ट्रीय प्रतीक, सारनाथ स्थित सम्राट अशोक के सिंह स्तंभ के शीर्ष भाग को भारत सरकार द्वारा 26 जनवरी 1950 को राष्ट्रीय प्रतीक के रूप में अपनाया गया। इसके निचले भाग पर सत्यमेव जयते देवनागरी लिपि में लिखा गया है, जिसे मुंडकोपनिषद से लिया गया है। राष्ट्रगान जनगण मन को संविधान सभा द्वारा 24 जनवरी 1950 को भारत के राष्ट्रगान के रूप में स्वीकार किया गया। इसके रचयिता रविंद्रनाथ टैगोर हैं। इसको गाने का समय बावन सेकंड निर्धारित किया गया है, जबकि संक्षिप्त रूप में इसे बीस सेकंड में भी गाया जा सकता है। इसे सर्वप्रथम सत्ताईस दिसंबर 1911 को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया था, जिसके अध्यक्ष बिशन नारायण दत्त थे। राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम को राष्ट्रीय गीत के रूप में 24 जनवरी 1950 को स्वीकार किया गया। इसे बंकिम चंद्र चटर्जी के उपन्यास आनंद मठ से लिया गया है। इसे सर्वप्रथम भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अठारह सौ छियानवे के अधिवेशन में किया गया था, जिसके अध्यक्ष रहीमतुल्ला सयानी थे। राष्ट्रीय ध्वज राष्ट्रीय ध्वज के वर्तमान स्वरूप को 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अपनाया गया था। तिरंगे में शामिल केसरिया रंग साहस तथा शौर्य का प्रतीक सफ़ेद रंग धर्म चक्र के साथ शांति एवं सत्य का प्रतीक तथा हरा रंग समृद्धि का प्रतीक है। सफ़ेद पट्टी के बीच में नीले रंग की चौबीस तिलियों वाला चक्र है, जिसे सम्राट अशोक के सारनाथ सिंह स्तंभ से लिया गया है। ध्वज की चौड़ाई तथा लंबाई का अनुपात क्रमशः दो अनुपात तीन होता है। राष्ट्रीय कैलेंडर ग्रेगरियन कैलेंडर के साथ शक संवत पर आधारित राष्ट्रीय पंचांग को 22 मार्च उन्नीस को अपनाया गया। इसका पहला महीना चैत्र है, जो कि सामान्य वर्ष में 22 मार्च को तथा लीप ईयर में 21 मार्च को शुरू होता है। भारत का राष्ट्रीय पशु बाघ पैंथेरा टाइग्रिस इसका वैज्ञानिक नाम है, को घोषित किया गया है। मोर को राष्ट्रीय पक्षी का दर्जा दिया गया है और इसका वैज्ञानिक नाम पाव क्रिस्टेटस है। गंगा नदी को राष्ट्रीय नदी के रूप में घोषित किया गया है। राष्ट्रीय जलीय जीव के रूप में गंगा डॉल्फिन या सूंस को मान्यता प्रदान की गई है। हाथी को राष्ट्रीय विरासत पशु का दर्जा प्रदान किया गया है। इसके बाद पंचायती राज्य तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे द्वारा भारतीय संविधान के भाग नौ के अंतर्गत अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस क से ण तक ग्यारहवीं अनुसूची के तहत पंचायती राज्य की व्यवस्था की गई है। दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को तत्कालीन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू द्वारा पंचायती राज का उद्घाटन राजस्थान के नागौर ज़िले में किया गया था। आंध्र प्रदेश दूसरा राज्य था जहाँ ग्यारह अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को पंचायती राज का शुभारंभ किया गया। इसके बाद तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा पंचायती राज्य के त्रिस्तरीय ढांचे के गठन की व्यवस्था की गई है। पंचायती राज से संबंधित समितियाँ। बलवंत राय मेहता समिति उन्नीस सौ सत्तावन, अशोक मेहता समिति उन्नीस सौ सतहत्तर, जी वी के राव समिति उन्नीस सौ पचासी, एल एम सिंघवी समिति उन्नीस सौ छियासी, पी के थुंगन समिति उन्नीस सौ अठासी। महिलाओं के लिए प्रत्येक स्तर पर एक तिहाई आरक्षण की व्यवस्था है। पंचायतों का कार्यकाल पाँच वर्ष निर्धारित है। समय पूर्व पंचायत भंग होने पर निर्वाचन छह माह के अंदर करवाना अनिवार्य होता है। ग्यारहवीं अनुसूची में वर्णित कुल उनतीस विषयों पर पंचायतों को कानून बनाने की शक्ति प्रदान की गई है। इसके बाद नगर पालिकाएँ चौहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा संविधान में भाग नौ क अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस त से दो सौ तैंतालीस य छः तक तथा बारहवीं अनुसूची को जोड़ा गया है। इसके बाद इसमें नगर पालिकाओं से संबंधित प्रावधान किए गए हैं। नगर पालिका मुख्यतः तीन प्रकार की है, नगर पंचायत, नगर पालिका परिषद, नगर निगम। नगर पालिकाओं में महिलाओं के लिए एक तिहाई स्थान आरक्षित है। नगर पालिकाओं का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है। सर्वप्रथम सोलह सौ अठासी ईस्वी में मद्रास में नगर निगम की स्थापना की गई थी। लोक सेवा आयोग। भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ पंद्रह के तहत संघ और राज्यों के लिए लोक सेवा आयोग की व्यवस्था की गई है। संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष तथा सदस्यों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों का कार्यकाल छः वर्ष अथवा पैंसठ वर्ष की आयु तक जो भी पहले पूरा हो जाता है, होता है। निर्वाचन आयोग संविधान के भाग पंद्रह के तहत अनुच्छेद तीन सौ चौबीस से तीन सौ उनतीस तक निर्वाचन से संबंधित प्रावधान किए गए हैं। निर्वाचन आयोग में एक मुख्य निर्वाचन आयुक्त तथा दो अन्य निर्वाचन आयुक्त होते हैं जिनकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। अनुच्छेद 324 के अंतर्गत संसद, राज्य विधानमंडल, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति के पदों के निर्वाचन की ज़िम्मेदारी निर्वाचन आयोग की होती है। मुख्य निर्वाचन आयुक्त तथा अन्य निर्वाचन आयुक्तों का कार्यकाल छह वर्ष अथवा पैंसठ वर्ष की आयु में जो भी पहले पूरी हो, वह होता है। निर्वाचन आयोग एक संवैधानिक संस्था है। वर्तमान में मान्यता प्राप्त राष्ट्रीय राजनीतिक दलों की संख्या आठ है। भारत के राष्ट्रीय दल, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस आईएनसी, इसका चुनाव चिन्ह हाथ का पंजा छाप है। भारतीय जनता पार्टी कमल का फूल छाप और बहुजन समाज पार्टी बीएसपी हाथी असम को छोड़कर, अर्थात असम राज्य में हाथी नहीं है चुनाव चिन्ह के रूप में। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी सीपीआई हंसिया और बाली छाप है। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी सीपीआई एम हंसिया, हथौड़ा और तारा छाप है। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी एनसीपी घड़ी छाप है। अखिल भारतीय तृणमूल कांग्रेस जोड़ा फूल छाप है। नेशनल पीपुल्स पार्टी एनपीपी पुस्तक, इसका जो चुनाव चिन्ह है पुस्तक है। सात जून उन्नीस सौ उन्नीस को निर्वाचन आयोग द्वारा मान्यता प्रदान की गई है। इसका इसके बाद है प्रमुख संशोधन। प्रथम संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन संविधान में नवी अनुसूची को जोड़ा गया। इस अनुसूची में उल्लिखित विषयों को सर्वोच्च न्यायालय की न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति से बाहर रखा गया। छत्तीसवां संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ पचहत्तर भारतीय संघ में सिक्किम को पूर्ण राज्य का दर्जा प्रदान किया गया। बयालीसवां संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर इसके द्वारा प्रस्तावना में समाजवादी, पंथ निरपेक्ष तथा अखंडता शब्द जोड़े गए। भाग चार क में नागरिकों को मूल कर्तव्यों को जोड़ा गया। राष्ट्रपति को मंत्रिमंडल की सलाह मानने के लिए बाध्य किया गया। चवालीसवां संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ अठहत्तर राष्ट्रपति के द्वारा विधेयक को पुनर्विचार के लिए एक बार वापस भेजने की शक्ति प्रदान की गई। राष्ट्रपति आपात के संदर्भ में आंतरिक अशांति शब्द के स्थान पर सशस्त्र विद्रोह शब्द रखा गया। संपत्ति के अधिकार को प्राप्त मूल अधिकार का दर्जा समाप्त कर इसे विधिक अधिकार का दर्जा प्रदान किया गया। राष्ट्रीय आपात के दौरान अनुच्छेद 20 एवं 21 द्वारा प्रदत्त मूल अधिकारों को निलंबित नहीं किया जा सकता है। बावनवां संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ पचासी इसके तहत संसद एवं राज्य विधानमंडल के सदस्यों को दल बदल के मामले में अयोग्य घोषित करने की व्यवस्था है। इसके लिए दसवीं अनुसूची को जोड़ा गया है। इकसठवां संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी नागरिकों के मतदान करने की न्यूनतम आयु को 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष किया गया। उनहत्तरवां संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे संघ शासित प्रदेश दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र का दर्जा प्रदान किया गया। इसके अलावा दिल्ली के लिए सत्तर सदस्यीय विधानसभा की व्यवस्था की गई। तिहत्तरवां संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे।
संविधान में भाग नौ तथा ग्यारहवीं अनुसूची को जोड़कर पंचायतों को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया। चौहत्तरवां संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे, संविधान में भाग नौ क तथा बारहवीं अनुसूची जोड़ी गई। छियासीवां संशोधन अधिनियम 2002 प्रारंभिक शिक्षा को मूल अधिकार का दर्जा प्रदान किया गया। इक्यानवेवां संशोधन अधिनियम 2003 इसके द्वारा मंत्रिपरिषद के आकार को सीमित किया गया, जो कि लोकसभा के कुल सदस्य संख्या के 15 प्रतिशत से अधिक नहीं हो सकती। संतानवेवां संशोधन अधिनियम 2011 सहकारी समिति बनाने का अधिकार अनुच्छेद 19 के तहत मौलिक अधिकार बन गया। एक सौ एकवां संशोधन अधिनियम 2016 इसके तहत वस्तु एवं सेवा कर, जिसे जीएसटी के नाम से जाना जाता है, से संबंधित प्रावधान शामिल किए गए हैं। एक सौ दोवां संशोधन अधिनियम 2018 राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा प्राप्त हुआ है। एक सौ तीनवां संशोधन अधिनियम 2019 सामान्य वर्ग के गरीबों को आर्थिक आधार पर 10 प्रतिशत आरक्षण की व्यवस्था की गई। एक सौ चारवां संशोधन अधिनियम 2019 लोकसभा एवं राज्य विधानसभा में अनुसूचित जाति अनुसूचित जातियों और जनजातियों के लिए स्थानों के आरक्षण में 10 वर्ष की वृद्धि तथा लोकसभा एवं राज्य विधानसभा में नाम निर्देशन द्वारा आंग्ल भारतीय समुदाय के प्रतिनिधित्व संबंधी उपबंध का समापन कर दिया गया। एक सौ पाँचवां संशोधन अधिनियम 2021 यह अधिनियम सामाजिक एवं शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों एस ई बी सी की पहचान करने एवं निर्दिष्ट करने हेतु राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेशों की शक्ति को पुनर्स्थापित करता है। तो दोस्तों, यहीं पे समाप्त होता है भारतीय राज्य व्यवस्था और वीडियो के अगले खंड में हम लोग विश्व भूगोल के बारे में पढ़ेंगे, जो समसामयिक घटना चक्र संक्षिप्त सामान्य ज्ञान के अंतर्गत वर्णित है। तो दोस्तों, सेशन में अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।